Hello friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कोल्ड कॉफ़ी की ये रेसिपी, क्योंकि गर्मियां चल रही हैं तो गर्मियों में कुछ ना कुछ ठंडा पीने या खाने का मन करता है। ऐसे में कोल्ड कॉफ़ी एक बेटर ऑप्शन हो सकती है। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो Ingredients मैंने रेडी करके रखे हुए हैं। यहाँ पर ये एक कप भर के मैंने chilled दूध लिया है, एकदम chilled होना चाहिए। जितना भी बनाना चाहें मेज़र करके उतना दूध आप ले सकते हैं। और ये मैंने नेस्कैफे की कॉफ़ी लिया है, Coffee powder आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। अमूल का मैंने Chocolate syrup लिया है, हर्शीज़ का किसी ब्रांड का ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर ये तीन चम्मच भर के शुगर लिया है। शुगर की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। और दो चम्मच भर के मैं इसी चम्मच से ये Coffee powder का यूज़ करूँगी। चार क्यूब्स लिए हैं मैंने Ice cubes, हल्के से चॉकलेट फ्लेवर के लिए और थोड़ा सा ऊपर से garnishing करने के लिए मैंने एक ये Dairy Milk लिया है। इसको मैं ग्रेट कर लूँगी बिल्कुल महीन वाले ग्रेटर से। आप चाहिए तो Coffee powder से भी garnish कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक मैंने ये मिक्सिंग जार लिया हुआ है और इसमें मैंने सारी चीनी डाल दी है। दो चम्मच भर के मैंने ये Coffee powder डाल दिया है और ये दूध ऐड कर दिया है। सिंपल है बिल्कुल एकदम से। यहाँ पर मैंने ये Ice cubes डाल दिए हैं। Ice cubes ज़्यादा मत डालिए वरना आपकी कॉफ़ी जो है पतली हो जाएगी। इसको दो मिनट के लिए मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। तो देखिए दो मिनट हो चुके हैं करते हुए और देखिए इस पर काफ़ी अच्छा झाग हो गया है। ये देखिए, चलिए फटाफट से इसको सर्व करते हैं। एक सर्विंग ग्लास लिया है। तो यहाँ पर ये जो Chocolate syrup है इसको मैं इस तरीके से इसमें पोर करूँगी और ग्लास को घुमाती जाऊँगी। इससे जो है फ्लेवर तो आएगा ही, साथ ही में ये लुक भी बहुत ही अच्छा आएगा। तो इसको मैं से इस तरीके से फैला लिया है। इसमें आप किसी भी शेप में कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लुक लगता है। तो देखिए ग्लास को मैंने एकदम से रेडी कर लिया है इस तरीके से। और अब मैं इसमें कॉफ़ी को पोर करूँगी। तो देखिए हमने इसमें कॉफ़ी को ऐड कर दिया है। ये देखिए कितना अच्छा लुक जो है होता जा रहा है। तो कॉफ़ी हमारी बनके एकदम से रेडी है। ये देखिए ऊपर काफ़ी अच्छा झाग आ चुका है। तो इस पर आप चाहे तो Coffee powder को ही स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैंने यहाँ इस चॉकलेट को ग्रेट कर लिया था और इसको इस तरीके से स्प्रिंकल कर देंगे तो इससे चॉकलेट फ्लेवर भी आ जाएगा और साथ ही में ये देखिए ऊपर से जो है लुक भी एकदम से बढ़िया आ रहा है। इस तरीके से कॉफ़ी को थोड़ा चॉकलेटी फ्लेवर में बनाने से ये कॉफ़ी जो है बच्चों को भी बहुत ही ज़्यादा पसंद आ जाती है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो हल्के से चॉकलेट फ्लेवर वाली कोल्ड कॉफ़ी बनके एकदम से रेडी है। आप इसको एंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप गर्मियों में कुछ ठंडा पीना चाहते हैं तो ये एक बेटर ऑप्शन है। I hope आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में दूसरी नई रेसिपी के साथ। Bye bye.